जोहार सभी को, आप सबका स्वागत है और एक नए वीडियो पे। और इस वीडियो पे हम लोग जानने वाले हैं यहाँ पे कई लोगों का जो कि mukhymantri Maiya Samman Yojana में जब भी यहाँ पे आप आवेदन करने जाते हैं तो वहाँ पे एक समस्या आपको देखने के लिए मिल रही है कि आपका वहाँ पे रजिस्ट्रेशन जब भी कराया जा रहा है तो उस टाइम आपका एक ग्लिच हो रहा है और यहाँ पे सर्वर डाउन के कारण जो कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं निकल पा रहा है। और रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि नहीं निकलने के कारण और कुछ दिन आप दो चार दिन वेट करने के बाद आप बेनिफिशरी लिस्ट में जब आप चेक करते हैं, जो कि पुराना अपना तरीका था कि बेनिफिशरी लिस्ट में चेक करने से ही आपका जो भी यहाँ पे जो भी कैंडिडेट जो कि लाभुक थे वो उसका यहाँ पे लिस्ट में नाम जोड़ा जा रहा था। तो कई कई लोगों का ऐसी समस्या है कि उनका लिस्ट में अभी तक नाम नहीं जुड़ा है और उसको जल्द से जल्द उसका यहाँ पे रिसीविंग देना है या फिर उसका रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, तो उसको निकालने का जो कि नया तरीका है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो सिंपली वो नया तरीका क्या है उसके वो जानने के लिए सिंपली वीडियो को बिना स्किप किए देखें। और इस वीडियो में आए हैं यानी कि कुछ ना कुछ आप सीख के जाएंगे। तो अगर आप कुछ सीख के जाते हैं तो सिंपली वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को SUBSCRIBE करें ताकि ऐसे ही आने वाली कोई भी अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसे हमारा जो कि है आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपका निकालना है, आपका कोई भी है जैसे कि ऑलरेडी का प्रॉब्लम आ रहा है या फिर, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या कुछ हमारा प्रोसेस है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये मेरा फ्रीसी का जो भी स्क्रीन है वहाँ पे आ चुका हूँ और अभी जो कि अपडेट कल के अपडेट के बाद यहाँ पे जो कि मोबाइल से नहीं चल रहा है तो यहाँ पे पीसी का ही आपको सहारा लेना पड़ेगा। जो भी ऑपरेटर यहाँ पे आपका ऑनलाइन किए थे सिंपली उसी को देना पड़ेगा। उसके बाद सिंपली आपको जो भी प्रज्ञा केंद्र लॉगिन पे आना है और यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका जो भी कोल्हान है यहाँ पे प्रमंडल, सिंपली आपका यहाँ पे प्रमंडल को आपका सेलेक्ट करना है। मेरा यहाँ पे कोल्हान है तो मैं सिंपली कोल्हान में सेलेक्ट करूँगा। और जैसे कोल्हान में सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो कि आईडी पासवर्ड आपका रहेगा, जैसे कि आपका सी एस सी वी एल है तो C S C V L E, और जो भी यहाँ पे आपका आईडी पासवर्ड है उसको देने के बाद यहाँ पे सिंपली कैप्चर को फिलअप कर लेना है। और ये नया प्रोसेस है तो सिंपली आपको बिना स्किप किए देखना है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है क्योंकि ये कल के दिन ही अपडेट दिया गया था। उसके बाद सिंपली आपको साइन इन करना है। चलिए मैं यहाँ पे साइन इन कर देता हूँ और देख सकते हैं कुछ आपको इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा जो कि ऑफलाइन मोड से एंट्री करने वाला। तो सिंपली आपको यहाँ पे कुछ करना नहीं है। सबसे पहले जो कि है आपका यहाँ पे होम स्क्रीन पे चला जाना है। जैसे मैं यहाँ पे होम स्क्रीन पे जाऊँगा और जो कि पुराना तरीका था वो आपको देखने के लिए मिलेगा कि यहाँ पे कुछ आपको बेनिफिशरी लिस्ट और इसके बाद आपको जो नीचे है देख सकते हैं कि बैच एंट्री, उसके नीचे आपको एक जो कि यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा सर्च यहाँ पे बेनिफिशरी, जो कि पहले यहाँ पे बेनिफिशरी लिस्ट से निकाला जाता था उसको अभी जो कि बेनिफिशरी लिस्ट सर्च से भी आप निकाल सकते हैं। तो वहाँ से आपको कैसे निकालना है वो पूरा तरीका बताऊंगा। तो सिंपली चलिए यहाँ पे देख सकते हैं कि बेनिफिशरी सर्च जो कि सर्च बेनिफिशरी, इसमें सिंपली मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको कल के अपडेट के बाद यहाँ पे पूरा डिटेल्स देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर और आधार नंबर और यहाँ पे राशन कार्ड, तो जो भी आपका है उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और उसको फिलअप करेंगे। तो मेरे केस में मेरे पास यहाँ पे आधार नंबर है, मेरे को एक्नॉलेजमेंट नंबर नहीं मिला है और राशन कार्ड का भी नंबर है जो कि लाभुक का राशन कार्ड का नंबर है। तो मैं सिंपली कुछ नहीं, यहाँ पे जो कि आपका आधार नंबर है उसको टाइप करना है और राशन कार्ड नंबर टाइप करना है। तो आप जैसे यहाँ पे जो कि टाइप कर देंगे और टाइप करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे एक सर्च का आइकॉन दिखेगा, वहाँ पे जैसे यहाँ पे सर्च कर देंगे तो आपका जो भी लिस्ट है, यानी कि जो कि इस राशन कार्ड से जितने भी एंट्रीज की गई थी वो आपको पूरा पूरा यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। कुछ भाई लोग इस इस प्रोसेस को देख के अपने जो कि पीसी में ट्राई करेंगे और ट्राई करते ही उसको यहाँ पे जो कि बेनिफिशरी नॉट रिकॉर्ड फाउंड ऐसे कुछ आएगा। तो इसमें मैं बता दूं कि ये रिकॉर्ड नॉट फाउंड क्यों आ रहा है। ये कभी-कभी सर्वर इसका डाउन होने के कारण यहाँ पे बेनिफिशरी नॉट फाउंड यहाँ पे जो कि दिखेगा, यहाँ पे सिंपली आपको वही मैसेज देखने के लिए मिलेगा। तो आपको कुछ इंतज़ार करना है, आप रात के टाइम ट्राई करें या फिर जब भी यहाँ पे जो कि सर्वर क्लियर हो जाता है तो आपको यहाँ पे ट्राई करना है। और कभी-कभी सर्वर का भी प्रॉब्लम का यहाँ पे मैसेज दिखता है कि सर्वर डाउन है, वो मैसेज आपको साइट का प्रॉब्लम दिखता है। तो इससे आपको घबराना नहीं है, सिंपली आपका इसी से आ जाएगा। यहाँ पे जो भी बेनिफिशरी लिस्ट जो है उसमें आपका अगर नाम नहीं जुड़ा है, आपका कोई भी प्रॉब्लम हुआ है तो सिंपली आप एक बार आके यहाँ पे सर्च करें और सर्च करने के बाद आप देखें कि आपका यहाँ पे अगर एंट्री हो गया है और सक्सेसफुल का आपको मैसेज आया था तो यहाँ पे जब भी आप एंट्री करवाने जाते हैं तो आपका जो भी यहाँ पे जो कि ऑलरेडी रजिस्टर आ रहा है तो उसके लिए आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, बस आपको इसी से सर्च करना पड़ेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे मैं जब भी सर्वर क्लियर हुआ उसके बाद का मैं आपको दिखा देता हूँ क्लिप, वो कैसे आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं कि इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे कई बार यहाँ पे सर्वर का इंतज़ार करना पड़ा, क्योंकि बिना इंतज़ार किए आपको लाइव प्रूफ नहीं दिखा सकते। जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने फिर से सर्चिंग कर दिया है और जैसे यहाँ पे सर्च करता हूँ तो देख सकते हैं कुछ यहाँ पे टाइमिंग ले रहा है और बहुत बार मैंने ट्राई किया तब जाके यहाँ पे दिन में सर्वर खुला। वैसे मैंने कल रात को ये अपडेट देखा था, तब मैं सोचा कि इसका वीडियो बना के जानकारी देना ज़रूरी है। तो देख सकते हैं कुछ मैंने यहाँ पे ओके प्रेस कर दिया और फिर से मैंने यहाँ पे सर्च किया और सर्च करने के बाद फिर से देख सकते हैं कि ऐसे ही कुछ यहाँ पे जो कि घूम रहा है। और आपको प्लीज़ वेट करना है। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिलती है तो सिंपली आपको जो है यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है ताकि कोई भी आने वाली अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं कुछ फिर से मैंने यहाँ पे जो है ट्राई अगेन कर दिया और ये वीडियो इसलिए लंबी हो रही है क्योंकि ये इसका समझना ज़रूरी है। और देख सकते हैं कि फाइनली हमारा जो कि है यहाँ पे डिटेल्स आ चुका है और आपको जो भी है मैं लाइव प्रूफ दिखाया, यहाँ पे कोई भी आपको फेक वीडियो नहीं बना के दिखाया। आपका सिंपली जो भी यहाँ पे नहीं रजिस्ट्रेशन नंबर निकला है उसका सारा प्रोसेस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और एक बात बता दूं कि इस राशन कार्ड से जो भी यहाँ पे दो अगर यहाँ पे लाभुक है तो उनका यहाँ पे दोनों आ जाएगा और आपको जो भी है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आपको पूरा डिटेल्स में देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे मैं चाहता तो मैं सिंपली जो भी पार्ट यहाँ पे जो कि सर्च में आया उस पार्ट को मैं कट करके लगा सकता था, लेकिन मैंने नहीं लगाया क्योंकि आपको समस्या का पता होगा तभी आप इसका हल कर पाएंगे। तो उसके बाद देख सकते हैं एक राशन कार्ड का जो सिंपल दिखा रहा हूँ यहाँ पे, जो यहाँ पे देख सकते हैं कि उनका दो यहाँ पे जो कि यहाँ पे लाभुक थी वो दोनों लाभुक का यहाँ पे जो कि सारा डिटेल्स आ चुका है। और इसका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है वो भी आपको स्टार्टिंग पे ही पावती क्रमांक पे देखने के लिए मिलेगा। और सारा आवेदिका का नाम और डिटेल्स, उनका जो भी पति पति का नाम है, पति का नाम या फिर पिता का नाम देखने के लिए मिलेगा। और उसके बाद उसका ग्राम और यहाँ पे राशन कार्ड संख्या भी देखने के लिए मिलेगा। सिंपली आपको इसी को प्रिंट करके दे देना है। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने या फिर जानकारी मिली है तो सिंपली वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर इसी तरह का वीडियो देखना पसंद है सिंपली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली कोई भी अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो फिर मिलते हैं और एक नए अपडेट और योजना के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।